नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने है और आप लोग देख रहे हैं आपकी हथेली का जो आकार है वो बिल्कुल आयताकार दिखाई दे रहा है, बहुत सुंदर। जो आपका करियर रहने वाला है उसमें बोलने से या मस्तिष्क कार्य करने से ज़्यादा काम चलेगा, शारीरिक मेहनत की ज़रूरत उसमें कम रहेगी। या हम यूँ कहें कि मस्तिष्क कार्य करने वाला या बोलने से जो करियर चलता है उसमें कार्य करेंगे तो ज़्यादा सफलता देने वाला रहेगा, शारीरिक मेहनत में कार्य करने के मुकाबले। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखते हैं, हथेली का जो रंगत है वो गुलाबी कलर का है। आने वाले समय में सौभाग्य की प्राप्ति भी दिखाई दे रही है, चाहे आर्थिक स्थिति का मामला हो, चाहे पारिवारिक मामला हो, चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे करियर और धन का मामला हो, सभी चीज़ों में सौभाग्यशालिता हासिल हासिल होगी और जीवन का पूरा आनंद उठाएंगे। ये भी आपकी हथेली यहाँ पे कहती हुई दिखाई दे रही है। ये आपकी जो जीवन की रेखा है, आपकी ये मस्तिष्क की रेखा है और आपकी जो ये जीवन रेखा है, ये हृदय रेखा, मस्तिष्क रेखा और जीवन रेखा, और साथ में आप देखेंगे करियर और धन की रेखा भी यहाँ पे इस पे मिल रही है। एक पूरी तरह का जो है ये एम का आकृति यहाँ पे बना रहा है। आपके जो पंच तत्व हैं, आपके जो एलिमेंट है, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो आपके जो इष्ट देव हैं, आपके जो आराध्य देव हैं, वो भगवान शंकर हैं, और जो आपकी इष्ट देवी हैं वो माँ आदिशक्ति पार्वती जी हैं। आपके ऊपर भगवान शंकर और माँ पार्वती की विशेष कृपा है। बस आपको इनके प्रति समर्पण रहना है और जितना समर्पण रहेगा उतनी दिव्यता को और भव्यता को हासिल करेंगे। दूसरा देखिएगा, जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष से, थर्टी फाइव ईयर्स से आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूती आनी शुरू हो जाएगी और जीवन काल के पचपनवें वर्ष तक ये मजबूती अनवरत रूप से चलती रहेगी। उससे पहले थोड़ा सा जो है उतार चढ़ाव, दिक्कतों का आपको कहीं ना कहीं सामना करना ही पड़ेगा। दूसरी बात, फिर जीवन काल के इकतालीसवें वर्ष से इस प्रकार के धन के योग बन रहे हैं कि प्रत्येक दिन आपके पास पैसा आएगा। अब क्यों बन रहे हैं इसको भी देखें। पैंतीसवें वर्ष से जब एम का अक्षर इस प्रकार से स्पष्ट बनता है तो कहीं ना कहीं जो है जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष से लेके पचपनवें वर्ष तक धन की स्थिति बहुत ज़्यादा मजबूत स्थिति में रहेगी, ये बताता ही बताता है। और ऐसा व्यक्ति अपने लाइफ पार्टनर के लिए भी बहुत लक्की रहता है। लेकिन चीज़ें उभरती हैं जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक, वर्ष से उससे पहले थोड़ा व्यक्ति को संघर्षों का सामना करना पड़ता है, दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, अभाव की स्थिति को झेलना पड़ता है। और यही आपकी हथेली कह रही है। फिर इकतालीसवें वर्ष से मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आपकी जो करियर और धन की रेखा है चंद्रमा से निकल करके और शनि की ओर बढ़ रही है। अभी बढ़ी नहीं है लेकिन बढ़ रही है। ये रेखा बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम कराती है, तब जाके बयालीसवें से लेके पैंतालीसवें साल के बीच में ऐसे व्यक्ति को चैन मिलता है और पैंतालीसवें साल के आसपास ये भाग्योदय कराती है। लेकिन यहाँ पे जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष से आर्थिक स्थिति अच्छी खासी मजबूत होती हुई दिखाई दे रही है और पचपनवें वर्ष तक अनवरत रूप से चलती हुई दिखाई दे रही है, भगवान शंकर और माँ पार्वती की कृपा से। अब ये चंद्रमा से निकल रही है तो जीवन काल के इकतालीसवें वर्ष से अपना फल प्रदान करेगी। कहीं ना कहीं इस प्रकार से चीज़ें घटित होंगी कि आपके पास प्रत्येक दिन पैसा आने आएगा अपने मस्तिष्क शक्ति और योग्यता के अनुसार, और धीरे धीरे वाहन का सुख मिलेगा, अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख मिलेगा और अपने व्यापार का सुख आपको मिलेगा ही मिलेगा। ये तीन सुख आपके जीवन में है। अब यहाँ पे देखिएगा, अभी आपकी जो करियर और धन की रेखा है एकाएक हृदय की लकीर पे जो है यहाँ पे मिलती हुई दिखाई दे रही है। क्या बता रही है? ऐसे में व्यक्ति को एक चीज के प्रति सावधान रहना है। जल्दबाजी में और भावनाओं के वशीभूत होकर कोई ऐसा निर्णय नहीं लेना है कि वो गलत साबित हो। अगर व्यक्ति जल्दबाजी में और भावनाओं के वशीभूत आकर कोई निर्णय ले लेता है, उसका एनालिसिस नहीं करता है, सोच समझ कर नहीं लेता है, तो फिर अपने डेवलपमेंट को, अपने प्रोग्रेस को बाधित कर देंगे और फिर उस डेवलपमेंट को पाना, उस प्रोग्रेस को पाना मुश्किल हो जाएगा। दूसरी बात, ये पूरी तरह से जो है शनि पर्वत पे नहीं पहुंची है, हृदय रेखा पे रुक रही है। तो जब तक ये थोड़ी भी आगे नहीं बढ़ती है तब तक कहीं ना कहीं कार्यों में विलंबता होगी, कार्यों में अड़चने आएंगी, धन का संचय उस रूप में नहीं हो पाएगा जिस रूप में होना चाहिए।
करियर और धन के मामले में अस्थायित्व में थोड़ी कमी रहती है। तो लक्ष्मी का एक उपाय दूँगा मैं, दिव्य योग ध्यान क्रिया के साथ साथ लक्ष्मी का रात्रि का उपाय दूँगा, उसको विधिवत तरीके से करेगा। आप देखेंगे कि एक डेढ़ साल के अंदर अंदर ही ये रेखा स्पष्ट तरीके से चली जाएगी और आपको कोई ना कोई विकल्प मिलने शुरू हो जाएँगे, पैसों के मामले में और करियर के मामले में। और जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष से धन की स्थिति मजबूत बहुत अच्छी तरह से होने बैठ जाएगी और अस्थायित्व तो आना बैठ जाएगा। ये आपकी हथेली की ये मुख्य रेखाएँ यहाँ पे कहती हुई नजर आ रही है। अब देखिएगा, इनके ऊपर भी चर्चा चर्चा करते हैं। सबसे पहले देखें, वर्तमान समय में जो आपकी रिंग फिंगर है ना, उसके नीचे का जो ये भाग है, इसको कहते हैं हम सूर्य का पर्वत। रेखा यहाँ पे बहुत अच्छी है और तीन से दो से तीन रेखाएँ स्पष्ट ऊपर की ओर जा रही है, ज़्यादा नहीं जा रही हैं, दो से तीन रेखाएँ हैं। देखिएगा, सूर्य अभी ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है। जब सूर्य ऊर्जा प्रोवाइड करेगा तो इन रेखाओं के बलाबल आने के कारण जहाँ यश की प्राप्ति होगी, धन की प्राप्ति होगी, वहीं संतान की भी प्राप्ति होगी और एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन भी आपके जीवन में होगा। निश्चित तौर पे हंड्रेड वन परसेंट, एक सौ एक परसेंट। अब देखिएगा अभी क्यों नहीं, वर्तमान समय में आपका सूर्य प्रॉपर तरीके से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है, जिसके कारण जो आप प्रयास कर रहे हैं वो पूरी तरह से सफल नहीं हो पा रहा है। जो आप मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, पूरा क्रेडिट है, आपको नहीं मिल पा रहा है। इस प्रकार अगर सूर्य हो और व्यक्ति व्यापार की तरफ जाता है तो व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम और यश, वो ब्रांड निखर कर नहीं आता है जो आना चाहिए। ऐसा अगर सूर्य हो तो व्यक्ति अगर नौकरी की तरफ जाता है तो ग्रोथ नहीं मिल पाती है उसको, जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। जो आपके अंदर क्वालिटी होती है, जो आपके अंदर योग्यता होती है, उस तरह से चीज़ें निखर करके नहीं आती हैं, उभर करके नहीं आती हैं। एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। क्यों? सूर्य ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है प्रॉपर तरीके से। इसका कारण क्या है? इसका कारण है कि आपकी जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है।
जिसके कारण शारीरिक स्वास्थ्य या मानसिक स्वास्थ्य, जीवन की वास्तविक खुशहाली, उत्साह, ऊर्जा, ये चीज़ें बैलेंस में नहीं है। इन चीज़ों की आपको चिंता करनी पड़ रही है, ये हमेशा आपके साथ नहीं है। क्या करना है आपको? कहीं ना कहीं जो है दिव्य सूर्य क्रिया करना है। अगर आप दिव्य सूर्य क्रिया को अनुशासनात्मक ढंग से करते हैं, विधिपूर्वक करते हैं और टाइमबद्ध तरीके से करते हैं, तो धीरे-धीरे आपके शारीरिक चक्र सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल के साथ में होंगे और इसका असर आपके जीवन के तमाम आयामों पे प्रैक्टिकल रूप से पड़ेगा। आपकी शारीरिक सेहत बहुत अच्छी होगी, आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य है, जीवन की वास्तविक खुशहाली है, उत्साह है, ऊर्जा है, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, ये हमेशा आपके साथ रहेंगी। तो करने में क्या दिक्कत है, करिएगा। दूसरी बात अगर यहाँ पे देखते हैं हम, देखिएगा आपकी ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है, इंडेक्स की फिंगर मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएँ बहुत बड़ी मात्रा में रहने वाली है। ईश्वर में श्रद्धा रहेगी, अटूट विश्वास रहेगा और एक दयावान व्यक्तित्व भी आपका रहने वाला है। मिडिल फिंगर सीधी खड़ी है, मेहनती बहुत ज़्यादा है, कर्म में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व है, कर्मशील पुरुष है। इस बात और ये आपको फायदा भी देगा। सूर्य की उंगली भी पूरी तरह से झुकी हुई है मिडिल फिंगर की तरफ। वर्तमान में यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा तीव्र रूप में आपके अंदर है और इसकी तीव्र इच्छा को भी ये यहाँ पे बता रहा है। यहाँ पे अगर देखेंगे बृहस्पति की उंगली से हल्की सी बड़ी दिखाई दे रही है और मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही है अनामिका। हमारा पौराणिक शास्त्र कहता है हस्तरेखा का, अगर ये उंगली थोड़ी सी भी बड़ी हो इस उंगली से और इस उंगली से छोटी हो, तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में यश की प्राप्ति करता है। आप यशस्वी होंगे। समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले, फेम पाने वाले लोगों में से एक होंगे और सफलतम व्यक्ति होंगे। सफलता जरूर आपको प्राप्त होगी। यहाँ पे आपकी ये उंगली का झुकाव और इसका आकार प्रकार इस प्रकार से चीज़ों को बता रहा है।
बुद्ध की उंगली भी पूरी तरह से झुकी हुई है यहाँ पे और रिंग फिंगर की तरफ इसका झुकाव है। धन कमाने की ललक आपके अंदर बहुत बढ़िया है और इसका जबरदस्त फायदा आने वाले पैंतीसवें वर्ष से आपको मिलेगा। यहाँ पे इसके पहले पौर्व तक नहीं पहुंच रहा है, तो धन के प्रबंधन में जो है कहीं ना कहीं कमी को भी ये बता रहा है, लेकिन उंगली पूरी तरह से चिपकी हुई है इस पे। आपके हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ठीक ठाक रहेगी और इस कमी को वो लोग पूरा करेंगे तो इसका असर आपके जीवन पे भविष्य में नहीं पड़ने वाला है। इस बार इस बात की ओर जो है ये इशारा कर रही है, लेकिन एक कमी भी रहेगी। यहाँ पे देखें नेचुरल तरीके से आपकी ये उंगली इस तरह से झुक रखी है, ये इस तरह से, ये इस तरह से, सभी उंगलियों का झुकाव वर्तमान में मिडिल फिंगर की तरफ है। ऐसे में कई बार व्यक्ति जीवन काल में दुखी सा हो जाता है या कई बार सब कुछ होते हुए जीवन में खुशियों की कमी देखने को मिलती है। ये चीज़ नेचुरल है तो ये बनी रहेगी, इसका कोई उपाय नहीं दिखाई दे रहा है। हाँ, आपका अंगूठा बता रहा है कि एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला व्यक्तित्व है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी है। दोनों पोरों के बीच में एक यव का चिन्ह बन रहा है। भावुक किस्म का व्यक्तित्व रहेगा, नाजुक हृदय का व्यक्तित्व भी रहेगा और एक कहते हैं ना कि जिसको हम कहते हैं एक अच्छे तरीके से जीवन जीने वाला व्यक्तित्व, वो भी बना रहेगा। अच्छे सलीके से जीवन जीना आपको अच्छा लगेगा। हृदय की रेखा इस तरह से आती हुई और देवगुरु बृहस्पति को छू रही है, पहुंच नहीं रही है। सुबह उठते ही तीन चीज़ों पर बहुत ज़्यादा जो है ध्यान जाएगा। उठते ही पैसों की तरफ ध्यान जाएगा। पैसों का मैनेजमेंट कैसा किया जाए, पैसों का प्रबंधन कैसा किया जाए, पैसों को किस प्रकार से कमाया जाए, क्या ऐसी योजनाएं बनाई जाए, इस पे उठते ही आंख खुलते ही ध्यान जाएगा। उठते ही फिजिकल बॉडी की तरफ ध्यान जाएगा। अपने को सज संवर कर कैसे रखा जाए, अपने को मेंटेन कैसा रखा जाए, किस प्रकार से अपने को जो है व्यक्त किया जाए। उठते ही कामुकता की ओर ध्यान जाएगा। अपने कार्यों में विस्तार किस प्रकार से हो, अपने कार्यों का फैलाव किस प्रकार से करें, इन तीन चीज़ों पर ध्यान बहुत ज़्यादा जाएगा और गहराई से जाता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर हम देखेंगे यहाँ पे आपकी जो है मस्तिष्क की रेखा सीधी चंद्रमा की ओर जो है मुख करती हुई दिखाई दे रही। क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा है।
बौद्धिक स्तर भी बहुत सुंदर है और लंबी और हवाई यात्राओं का बहुत अच्छा मौका भी जीवन में मिलेगा। यहाँ से एक रेखा बुद्ध की तरफ जा रही है लेकिन पहुंच नहीं पा रही है। धीरे धीरे व्यापार के गुणों में पूरी तरह से वृद्धि होती हुई दिखाई दे रहा है। मन पूरी तरह से व्यापार की तरफ जाएगा और व्यापार में अगर जाएंगे तो अच्छा खासा फायदा भी आपको मिलेगा ही मिलेगा। यहाँ पे अगर ध्यान से देखें तो एक त्रिभुज भी बन रहा है। कहीं ना कहीं पैतृक संपत्ति का लाभ भी बहुत बड़ी मात्रा में मिलेगा, चाहे किसी रूप में मिले। यहाँ पे अगर देखें जीवन की रेखा, जीवन की रेखा आपकी इस तरह से आती हुई पीछे की तरफ जा रही है और एक रेखा इस तरह से जा रही है। देखिएगा, परिवार के प्रति आने दिन, आने वाले समय में समर्पण की भावना रहेगी। ये मछली का चिन्ह बना बता रहा है कि धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्तित्व रहेगा। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी अध्यात्म के क्षेत्र में भी जो है विस्तार और विकास को पाएंगे। लेकिन जब तक ये रेखा स्पष्ट नहीं हुई तब तक करियर और धन के मामले में अस्थायित्व तो नहीं आएगा। कहीं ना कहीं जूझते रहेंगे, कहीं ना कहीं परेशान होते रहेंगे। इसके लिए महालक्ष्मी का एक रात्रि का उपाय होता है, वो जरूर करें। अगर वो आप करते हैं तो धीरे धीरे निश्चित रूप से आर्थिक रूप से जो परेशानी है, पैसों से संबंधित जो परेशानी है, वो ख़त्म हो जाती है। परेशान होने वाली कोई चीज़ नहीं रहती है। तो इसको जरूर करें। आपका मणिबंध अगर हम देखते हैं तो इस तरह से जो है आपकी पहली रेखा है और इसमें इस प्रकार से चीज़ें दिखाई दे रही हैं। यह है स्वास्थ्य की रेखा। ये आपके स्वास्थ्य के बारे में, आरोग्य के बारे में, तंदुरुस्ती के बारे में बताती है। रेखा अच्छी है। आने वाले समय में चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, आरोग्य का मामला हो, तंदुरुस्ती के मामला हो, लकी रहने वाले हैं। लेकिन बीच में अभी ये रेखाओं को काट रहे हैं तो कोई ना कोई चिंता बनी रहेगी। मानसिक स्वास्थ्य में थोड़ा हलचल रहेगी कुछ समय तक। दूसरी रेखा है आपकी, ये भी ठीक है। ये रेखा संपत्ति की रेखा, धन की रेखा। ये रेखा भाग्य रेखा से संबंध रखती है। जैसे जैसे भाग्य रेखा स्पष्ट होने बैठ जाएगी और ये इस रेखा को छोटी छोटी गौण रेखाएं काटना कम कर लेंगी, वैसे वैसे करियर और धन के मामले में अस्थायित्व आना शुरू हो जाएगा। तीसरी रेखा है सुख की रेखा, छोटी और पतली और कम है। यह है सुख की रेखा।
आगे आपको अपने स्वास्थ्य, अपने धन और ऐश्वर्य भोगने का सुख प्रदान तो होगा, मिलेगा बहुत अच्छे रूप में, लेकिन अभी आंशिक रूप से है, इस बात की ओर ये दिखा रही है। चौथी रेखा का आगमन भी हो रहा है और ये रेखा अगर उत्पन्न हो गई और चारों रेखाएँ एक सीध में आ गई तो फिर कहना ही क्या, सम्राट योग, राजा तुल्य जीवन हो जाएगा। राजा के समान ऐश्वर्यजनक जीवन को व्यतीत करेंगे और फिर उन्नत शिखर पे पहुँच जाएँगे। और ये कब होगा? जब अपने इष्ट के शरणागति पूरी तरह से आ जाएँगे, उनके चरण को पकड़ लेंगे। यहाँ पे देखेंगे तो अंगूठे के नीचे का ये जो भाग है, इसको कहते हैं हम शुक्र का पर्वत। कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन के लिए हथेली में इसका पुष्ट होना जरूरी है। आपकी हथेली में शुक्र सुंदर रूप में उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है, आप तेजस्वी होंगे। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहने वाली हैं। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षित रहेंगे। लेकिन अभी देखेंगे तो यहाँ पे ये नुकीला टाइप का उठा हुआ है, ये मानसिक परेशानियों को जन्म देता है। जब तक ये उठा रहता है ना, कहीं ना कहीं व्यक्ति के अंदर मानसिक परेशा-, परेशानियां रहती हैं। व्यक्ति के जीवन को ये संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजारता है। बहुत ज़्यादा परिश्रम, बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी अभाव की स्थिति में ऐसी दशा में व्यक्ति रहता है और व्यक्ति का जो प्रेजेंटेशन है वो भी काम का नहीं रहता है। क्या करना चाहिए? दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी चाहिए ऐसी स्थिति में, तब जाके चीज़ें बेहतर होती हैं। और ये जरूर करिएगा। निम्न मंगल और उच्च मंगल बहुत सुंदर है, पराक्रम बहुत अच्छा रहने वाला है, एनर्जेटिक स्वभाव रहेगा। दूसरों की मदद करने वाले लोगों में से भी रहेंगे, तो दूसरों के साथ खड़े होने वाले लोगों में से भी एक रहेंगे और अपने कार्यों में मुस्तैदी से खड़े रहेंगे, इसका फायदा भी होगा। यहाँ पे अगर देखें, ये थोड़ा झुका हुआ है शनि की तरफ। कुछ समय तक परिवार को लेके कुछ चिंताएँ भी बनी रहेगी। आगे तो परिवार का सुख बहुत सुंदर मिलेगा, लेकिन अभी उतना सपोर्ट नहीं दिखाई दे रहा, बल्कि चिंता दिखाई दे रही है। हाँ, यहाँ पे एक सुंदर सा मछली का चिन्ह है। जब उन्नति करने बैठ जाएँगे तकरीबन तकरीबन पैंतीसवें के बाद से, तो दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति बहुत अच्छे रूप में यहाँ पे दिखाई दे रही है।
शनि अगर अभी बात करें, यहाँ पे उठा हुआ है, यहाँ पे बैठा हुआ है, कभी-कभी बेवजह की चिंताएं देता हुआ दिखाई दे रहा है या कुछ ऐसी वजहें पैदा कर सकता है जिसके कारण तनाव की स्थिति बनी रहे, तो थोड़ा ध्यान देने की यहाँ पे जरूरत रहेगी। सूर्य की हमने बात कर ली है। बुध आपका बहुत अच्छा है। देखिएगा, अगर आपकी करियर और धन की रेखा स्पष्ट हो जाती है, सूर्य अच्छे स्थान में आ जाते हैं, शुक्र बैलेंस अवस्था में आ जाते हैं, तो बुध बहुत अच्छे परिणाम देता हुआ दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं जिस काम में हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करेंगे। हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व रहेगा और योजना बनाकर अगर चले तो इसका विशेष फायदा आपको होगा। वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहेगी, त्वचा की सुंदरता भी बहुत सुंदर रहने वाली है। चंद्रमा भी आपका बहुत अच्छा है और इसका फल आने वाले समय में बहुत सुंदर और तीव्र मिलने वाला है। मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूत स्थिति में आएंगे, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा बढ़ जाएगा। शरीर में अगर सूर्य की वजह से, शनि की वजह से कोई परेशानी या शुक्र की वजह से कोई परेशानी अगर हो भी जाती है तो चंद्रमा के कारण मन मजबूत स्थिति में रहेगा। और चंद्रमा जितना सुंदर, जितना अच्छे भाव में रहेगा, पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर आपका ठीक रहेगा। शरीर का हार्मोनल सिस्टम बहुत अच्छा रहने वाला है। चंद्रमा जितना सुंदर रहेगा, आप क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगे, क्रिएटिविटी बढ़ेगी आपकी। चंद्रमा अच्छा रहेगा, सुंदर और यौवन अवस्था में रहेगा। माँ होंगी तो माँ का सुख आपको बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। चंद्रमा आपके हथेली में बेहतरीन अवस्था में आ रहा है, मजबूत अवस्था में आ रहा है। निश्चित रूप से छल कपट से दूर रहेंगे, सकारात्मक सोच बनी रहेगी और जीवन में महिलाओं का सहयोग भी आपको अच्छे रूप में मिलेगा। ये आपकी हथेली का विश्लेषण है। जो उपाय है विधिवत तरीके से ऑडियो के माध्यम से और लिख करके आपको भेज रहा हूँ, विधिवत तरीके से करिएगा, निश्चित रूप से सफलता आपके हाथ लगेगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।